Hello students, I am Himadri Pashini from Department of Chemistry and आज का हमारा टॉपिक है Enthalpy of Convention ठीके जिसे हम उस्मा का दहन भी कहते हैं अभी Enthalpy of Convention क्या होता है सबसे पहले इसे जानते हैं तो किसी पदार के एक मूल के Oxygen की उपस्ती थी या पर वायू के अधिक्या में पूर्ण दहन से होने वाला Enthalpy परिवर्दन Enthalpy of Convention क्यालाता है इसका मतलब एक कि जब हम किसी कंपाउंड को Air की Presence में या फिर Oxygen की उपस्तिती में Complete जलाते हैं तो उसके दरान जो Enthalpy Change होती है उसे ही Enthalpy of Convention कहा जाता है जैसे कि या पर एक कॉमर एक्जामपल लिया गया है कि खाना पकाने के लिए प्रयोक्त होने वाली Gas जिसे कि हम LPG कहते है LPG का Full Form क्या होता है Liquid Petroleum Gas का Main Component Butane होता है Butane का Formula क्या है C4H10 Butane के 1 Mol के Complete Combustion से 635.3 किलो कैलोरी हीट मुकत होती है जब हम Butane का 1 Mol जलाते हैं खाना पकाने के लिए तो उस दोरान कितनी हीट फ्री होती है 35.3 किलो कैलोरी So the value of heat of convention of Butane is 635.3 किलो कैलोरी Mol Inverse यहां पर मैंने किसी reaction के थ्रू लिखा है यह देखिए यह Butane है जो Gaseous Form में जब यह 30 by 2 Oxygen के साथ react करता है तब Carbon Dioxide के 4 Molecule और Water के 5 Molecule जो की Gaseous Form में प्रोट्यूस करता है तो उस condition में जो enthalpy परिवरतन है वो कितना होता है माइनस इस 35.3 किलो कैलोरी होता है ठीक है वैसे ही हम मिथेन की Carbon की, Benzene की, Glucose की इन सबकी भी enthalpy को कैलकुलेट कर सकते है जैसे कि यह पर मिथेन आप सभी जानते है मिथेन गैस होती है जब यह Oxygen के साथ react करती है तो CO2 और Water Molecule का Formation करती है तो उस दरहां जो enthalpy परिवरतन होगा वो कितना होगा माइनस 212.8 किलो कैलोरी सेम जब Carbon Oxygen के साथ react करता है तो CO2 गैस का Formation करता है जिसके दरहां enthalpy परिवरतन जो होता है माइनस 141.8 किलो कैलोरी होता है ठीक उसी तरह जब benzene जो gas form में परिजन्ट है जब वो Oxygen के 15 by 2 parts से react करता है तो वो CO2 के 6 Molecule और Water के 3 Molecule generate करता है जिस दरहां enthalpy चेंज जो होता है माइनस 781.1 किलो कैलोरी होता है ठीक उसी परकार जब glucose जो solid condition में परिजन्ट है जब यह Oxygen के साथ react करता है तो 6 Molecule carbon dioxide के और 6 Molecule water के produce करता है और इंस production के दरहां जो enthalpy परिवर्टन होता है वो होता है माइनस 693.1 किलो कैलोरी होता है अब यहाँ पे इस बेस पे कुछे numerical मैंने solve किये है तो सबसे पहले हम देखते हैं हमारा पहला numerical पहला numerical खाना पकाने के gas cylinder में 11.2 kg butane gas भरी है यदि एक परिवार को भोजन पकाने के लिए प्रती दिन 15,000 किलो जूल एनर्जी लगती हो तो गर्णा कीजे कि gas cylinder की gas कित्ते दिन चलेगी यह कहना चाह रहा है कि जो हम cylinder यूज करते हैं suppose उस cylinder में 11.2 kg gas भरी है जब एक family एक दिन खाना बनाती है तो उसको एक दिन का complete खाना बनाने के लिए 15,000 kg gas के required होती है तो वो gas कितनी दिन तक चल सकती है तो देखिए उसको solution कैसे है equation of combustion of butane यह methane है यह oxygen के साथ react करता है तो CO2 और S2O produce करता है तो इसके दोराण जो enthalpy परिवर्थन हो किता है माइनस 2,658 kg अब यहाँ पर देखिए butane का molecular form लगए है C4S10 तो इसका molecular mass कैसे होगा carbon atomic number 12 होता है 12 into 4 hydrogen का atomic number 1 होता है plus 10 into 1 total 58 gram mole inverse तो इस चुकी 58 gram butane को कमबंशन से इतनी किलो जूल 2658 किलो जूल होती है अतह 11.2 kg butane की कमबंशन से मुक्त होने वाली उश्मा तो 2658 divided by 58 into 1000 into 11.2 upon 1 kg चुकी हम बोल रहे हैं कि एक परिवार को खाना पकाने के टोटल किती एनरजी यूस होती 15,000 किलो जूल एनरजी यूस होती है तो फॉर्मूला क्या जाएगा 2658 into 1000 into 11.2 upon 58 into 50,000 जब इभन से सॉल्व करेंगे तो आंसर क्याता है मैं 34.28 means 34 days इसका मतलब उस परिवार के लिए वो जो सिलेंडर है वो किते दिन तक काम कर सकता है उसी प्रकार यहां पी एक और numerical है जो मैंने सॉल्व किया है इसमें कोशन क्या है हमारा constant value तथा 17 degree Celsius टेंपरेचर पर यदि carbon monoxide की दहन हुश्मा माइनस 67.710 किलो कैलोरी हो तो constant pressure पर उसकी दहन हुश्मा ग्यात करना है तो सबसे पहले हम उसका formula लिख लेते है C carbon monoxide है जब oxygen के present में जलाया जाता है तो क्या बनता है? CO2 gas मोलती है carbon monoxide का एक मोल oxygen का half मोल और CO2 का एक मोल तो प्रूत अभी करिया के दोरान मोलों की संख्या क्या हो जाएगी? DLN is equal to number of mole of product minus number of mole of reactant product one mole है अब reactant के है 1 minus 1 by 2 तो solve करेंगे तो DLN is equal to minus 1 by 2 ठीक है? that constant volume की हम जब बात करते है तो heat of combustion क्या हो जाएगा? DLN is equal to minus 67.7 किलो कैलोरी जैसा की हमारे question में कहा गया है ये constant volume पर जब हम carbon monoxide को जलाते हैं तो इत्ती किलो कैलोरी के होती है उश्मा मुप्तो होती है ठीक है? तो सुकी DLN क्या है? minus half है तो constant pressure के लिए heat of combustion DLH तो क्या होज़एगा? DLH is equal to DLN plus DLN RT DLH is equal to DLN की value यहां दी हुई है DLN minus half है R क्या है? minus half into 2 है into T 273 plus 70 degree Celsius जैसे की question में पूचा गया है तो जब हम इसे solve करेंगे तो मरा answer कहता है minus 68,000 कालोरी तो यह था हमारा आज का topic heat of combustion Thank you